नमस्कार, मैं गूपाल कृष्ण ठाकूर महात्मागान्धी अंतराष्ट्री हंदी विश्व विद्याले से और आज आपके पाठ्यक्रम 510 से विज्ञान का इतिहास एवं दर्शन विशाई पर चर्चा के लिए उपस्थित हूँ सिक्षार्चियों विज्ञान का इतिहास एवं दर्शन विशाई पर विमर्ष करने से पूर्व हम इसे दो हिस्सों में बाट कर समझने की चेश्टा करेंगे विमर्ष का प्रथम भाग जो होगा वह विज्ञान का इतिहास से संबंधित होगा और दूसरे हिस्से में हम विज्ञान के दर्शन पर कुछ चर्चा करेंगे विज्ञान का इतिहास वैज्ञानिक विकास की यात्रा है विज्ञान का इतिहास का सामान्य अर्थ विज्ञान और विज्ञानिक ज्ञान के इतिहासिक विकास के अध्ययन से है विज्ञान के विकास एवं इतिहास को हम मुख्यता तीन काल खंडों में विज्ञान की विकास यात्रा के माध्यम से समझ सकते हैं प्राचीन काल में विज्ञान, मध्य काल में विज्ञान वा आधुनिक काल में विज्ञान प्राचीन काल में विज्ञान की जो विकास यात्रा रही है उसमें हम पुनह दो मुख्य अंसों में समझने की चेश्टा करते हैं एक तो भारत में विज्ञान की विकास यात्रा प्राचीन काल में कैसी रही और फिर विश्व में अन्य देशों में खास करके पास्चात्य देशों में विज्ञान का विकास किस तरह से आगी रहा है उस एतिहासिक यात्रा को हम समझने की चेश्टा करेंगे भारती ये परिप्रिक्ष्य में हम पाते हैं कि प्राचीन काल में भारत में गनित, खगोल शास्त्र, क्रिशी, परियावरण, रसायन शास्त्र, वैमानिकी, एवियेशन, योग एवं वास्तुकला के खेत्र में अत्यंत महत्वपूर्ण कारिय हुए सबसे प्राचीन ग्रंथ भारत में माने जाने वाले जो ग्रंथ हैं वो वेद हैं, रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद, अथर्ववेद की रचना आज से लगभग साथ हजार वर्ष पूर्व, यानि की पाँच हजार वर्ष ईसा पूर्व हुई और इन ग्रंथों में इन वेदों के जो कर्मकांड के कल्प विधान हैं, उन्हें श्रौत सूत्र कहा जाता है, और उन श्रौत सूत्रों में से शुल्ब सूत्र, एक प्रसिध सूत्र है, जिसमें की भारतिय गनित के संबंध में, बहुत ही व्यापक विवरण मिलता है, खा राजीन काल में चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में भी काफी महत्वपूर्ण कारिया हुए, अगर हम देखें, तो प्रमुख चिकित्सा की विधाएं जो उन दिनों में थी, एक आत्रेय जिसमें की इंटर्नल मेडिसिन सिस्टम डवलप हुआ, रिशित चरक उसके प्र पूर्ण कारिया हुए, इसका प्रमान हमें मिलता है, उसी तरह एक दूसरी विधाथी चिकित्सा की, जिसे धन्वन तरी कहते हैं, यह मुख्यता सरजरी से संबंधित्री, शल्य चिकित्सा, जिसके की प्रमुख विद्वान सुस्रुत हुए, लगभग 600 वर्ष इसा पूर जिसमें की स्त्री रोग एवं बाल रोग संबंधी कारिय काफी हुए, वागभट उसके एक प्रमुख विद्वानों में से रहे, तो हम पाते हैं कि प्राचीन काल में चिकित्सा विज्ञान ने अत्यंत महत्वपूर्ण तरक्की की प्रगती की और काफी अध्ययन हुए, और मानव्य सभ्यता के विकास में मानव सभ्यता की देखभाल में विज्ञान ने अपनी अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, उसके साथ साथ विज्ञान की अन्य शाखाओं में भी बढ़िया अच्छा विकास हुआ, प्रकास की गती की गणना रिगवेद सं अधाती में पाये जाते हैं, हम आर्यभट का नाम हमने सुना है, आर्यभट भारतिय विद्वानों में से एक प्रमुख विद्वान रहे हैं, जिन्होंने खागोल शास्तर के एस्ट्रोनमी के एक शेत्र में अत्यंत महत्वपूर्ण कारिया किया है, वराह मिहीर एक और वि इजगनित, एलजेब्रा का जनक माना जाता है, फादर ओफ एलजेब्रा भी कहा जाता है उन्हें, वहीं नागारजुन एक और विद्वान हुए, 931 इसवी के आसपास का काल उनका रहा है, जिन्होंने उस समय भी रसायन विज्ञान की प्रयोगशाला स्थापित की थी, प वियापक तौर पर की गई है, हमारे स्वास्थ से संबंधित, हमारे शारिरिक चिकत्सा से संबंधित, विधान इसमें योगी क्रियाकलापों के मार्ध्यम से इसका वरणन किया गया है, वहीं भासकराचारिया एक विद्वान हुए, जिनका सिधांत, शिरोमनी, विश्व विख्यात है, अपने गणितिये सूत्रों के लिए, इसके अतिरक्त हम सिंधु घाटी की सभ्यता में भी प्राचीन भारतिये विज्ञान की सम्रध्धी के अनेक अनेक प्रमान पाते हैं, तो यह तो भारतिये जगत में, भारतिये परिप्रेक्षे में विज्ञान की अगर हम देखें, तो हम पाते हैं कि पस्चमी दारशनिकों और वैज्यानिकों ने वैज्यानिक पध्धति की नीव का नेत्रत्व किया। इसी समय में, ग्रीस में, युनान में विज्ञान के अध्यायन का केंद्र स्थापित किया गया। हम सभी जानते हैं पैथागरस, पैथागरस थियरम के नाम से विख्यात हैं, आर्केमीडीज का उत्प्लावन सिधान्त, बॉयन सी प्रिंसिपल, आर्केमीडीज पैथागरस जैसे विद्वान इस समय में हुए जिन्होंने विज्ञान के एक्षितर में काफी भूमिकाने भाई, इस काल में गणित भौतिकी एवं चिकिट्सा विज्ञान के एक्षितर में उलेखनी ये कारिया हुए, अब हम मध्य काल में देखने की चेष्टा करते हैं, तो मध्य काल में भारत में विज्ञान का विकास बहुत अधिक उलेखनी ये तो नहीं रहा, इसके पीछे कई कारण थे, भारतिय समाज उन दिनों में कई चीजों से ग्रस्त था, अंधविश्वास ने लोगों के मनो मस्टश्क में अपना घर बना लिया था, डॉक्टर्स किसी व्यक्ति का जो मरनासन हो या मर गया हो उसके शरीर को छूने से भी परहिज करते थे उस सम अपसा पड़ गया, यदिपी हर्ष वर्धन के समय तक काफी कार्य हुए, परन्तु फिर भी मध्यकाल में उतना संतोष जनक विकास विज्ञान का भारत में खास करके नहीं हो पाया, यदिपी शेर्षा सूरी और कुछ अन्य मुस्लिम जो शासक हुए, इनके समय में जाता है कि विज्ञान की गती थोड़ी सी धीमी पड़ी, परन्तु यह वह काल था जब पास्चात्य जगत में विज्ञान की प्रगती अभूत पूर्व गती से आगे बढ़ रही थी, इतली के लियोनार्दो द विंसी, जिनको लोग एक चित्रकार के रूप में, कलाकार क के रूप में जानते हैं, वे एक कलाकार होने के साथ साथ एक महान वैज्ञानिक भी थे, पस्चिमी देशों में यह रेनेसा, पुनर जागरन का काल था, इस समय में कोपरनिकस ने ग्रहों की गती की पूर्वस्थापित मान्यता को चुनोती दी, तॉलमी का सौर मंडल से सं रूप चुनोती दी, और सौर मंडल संबंधी नई अवधारना का प्रतिपाधन किया, यदि पी उनकी इस अवधारना को स्विकार करने में लोगों को सेकड़ों वर्स लग गए, परन्तु अंतताह उनकी अवधारना प्रमानित हुई, गलिलियो उस समय के महान वैज्ञान अवधारना को उन्होंने अपने प्रयोगों के द्वारा सिध्ध किया, तो यह मध्यकाल एक तरह से पास्चात्य जगत के लिए बहुत ही अच्छा समय रहा था विज्ञान की विकास यात्रा के लिए, उसके पास्चात हम देखते हैं कि आधुनिक काल में विज्ञान ने क प्रकार की यात्रा की है भारतिय और पास्चात्य जगत में, हम सभी जानते हैं कि आज विज्ञान संभवता अभी तक की अपनी विकास यात्रा के उतक्रिष्ट शिखर पर है, पस्चिमी देशों में आधुनिक काल में विज्ञान के खेत्र में अभूत पूर्व प्रगत न्यूटन के गती का नियम हम सभी जानते हैं, केवेंडिस ने हैड्रोजन की खोज की, प्रीश्टले ने no oxygen की खोज की, जेमी वार्ट का नाम हमने सुना है जो steam engine के आविश्कार के लिए जाने जाते हैं, फेरडए ख्यू к्रोव उनको father of electricity भी कहा जाता है, ग्राहम को हम टेलेफोन के जनक के रूप में जानते हैं और इन ही दिनों में ओद्योगी क्रांती का उद्भब हुआ परंतु विश्वयुद्ध भी हुआ साथ में जिसमें की विज्ञान की खोज के भी अनेक दुश्प्रयोग हुए तो हम पाते हैं कि ओद्योगी क्रांती और विश्वय युद्ध ने विज्ञान के प्रती लोगों के द्रिष्टिकोन को गहराई से प्रभावित किया। आजुनिक भारत में हम अगर देखें तो अंग्रेजों के शासनकाल में यद्यपी विज्ञान के ख्षेतर में विकास तो हुआ परन्तु गाती अब एक शाक्रित कम रही। स्वत्नतरता के बाद लेकिन देश में विज्ञान के ख्षेतर में अत्यांत महत्वपूर्ण कारिय हुए। विज्ञान सिक्षण की एक व्यवस्थित प्रणाली विकसित हुई। UNESCO Planning Mission के सहयोग से विद्यालेयों में विज्ञान सिक्षण को बढ़ावा देने के लिए कई प्रयात्न किये जए। विभिन सिक्षा आयोगों ने विज्ञान सिक्षण पर बल देने की संस्तुती की जिसके परिणाम स्वरूप NCERT, SCERT एबं राज्य विज्ञान सिक्षा संस्थानों की स्थापना हुई। भारत ने विश्व पटल पर अपना महत्वपूर्ण स्थान बनाया है। 2008 में चंद्रमा पर भारत ने यान भेजा और 2014 में मंगल ग्रह पर यान भीज कर भारत ने विज्ञान की दृष्टी में विश्व के महत्वपूर्ण देशों में अपना एक स्थान बनाया है। तो यह अभी तक की वैज्ञानिक विकास की यात्रा रही है जिसको हम History of Science के अंतरगत हमने समझने की चेश्टा की है सिख्षार्थियों इसके उपरांत हम एक इस चर्चा के दूसरे विशे विज्ञान का दर्शन पर हम जाएंगे इस पर विमर्च करेंगे यद्यपी विज्ञान का दर्शन एक ऐसा विशे है जिस पर जितनी भी चर्चा की जाए वो कम है और दर्शनिक चिंतन की अपनी एक गंभीर और बहुत लंबी परंपरा रही है हम यह जानने की चेश्टा करते हैं कि विज्ञान का दर्शन जब हम शब्द अबली का उपयोग करते हैं तो हमारा आशे क्या है विज्यान का दर्शन जो विशे है इसके अंतरगत विज्यान के दार्शनिक तथा तार्किक पूर्व धारनाओं आधारभूत मान्यताओं तथा उनसे निकलने वाले परिणामों का अध्ययन किया जाता है विज्यान के दर्शन में अभिधारनाओं के स्वरूप प्रकृति एवं विकास परिकलपनाएं तर्क एवं निशकर्ष विज्यान की विधा में इनके उपयोग की विधी प्राकृति घटनाओं की वैज्यानिक व्याख्या तथा भविश्यवानी प्रेडिक्शन जिसे हम कह विज्ञानिक तथ्य scientific facts को समुचित वस्तुनिष्ठता से objectivity के साथ स्थापित करने वाले साधन विज्ञानिक विधियों, प्रविधियों एबं प्रयोग के परिणाम आधि पर विमर्ष किया जाता है। विज्ञान का दर्शन हमने अभी जैसा की कहा कि यह काफी विशद है, परन्तु इसे हम वर्गिक्रित करके अगर समझने की चेश्टा करें, तो विज्ञान के दर्शन में मूलताह दो प्रमुख कार्य किये जाते हैं, दर्शनिक विमर्ष में, एक तो इसमें वैज्ञानिक स प्रक्रिया के दो अंस्ट हैं, एक तो वैज्ञानिक खोज की प्रक्रिया और दूसरी वैज्ञानिक सत्यापन की प्रक्रिया, verification process, और इन समग्र चर्चा के अंतरगत हम वैज्ञानिक धारणाओं, आधारभूत तत्व, जो foundations होते हैं विज्ञान के, वैज्ञानिक विधि इस पर चर्चा करते हैं, हम सभी जानते हैं कि वैज्ञानिक स्पष्टिक करण से हमारा आशा है कि विज्ञान का एक प्रमुख कार्य है कि विज्ञान अपनी प्रकर्थी एबं परिवेश में होने वाली घटनाओं की व्याख्या करता है, कोई भी चीज कैसे घटित हो रह ही है, या फिर हमारे जो अब्जर्वेशन्स होते हैं, अबलोकन हम करते हैं, उन अबलोकन की जो बारी किया होती है, उस पर विज्ञान के दर्शन के अंतरगत विमर्ष होता है, अगर आसमान, आकास का रंग नीला है, तो वह नीला क्यों है? अगर सूर्योदय या सूर्यास्त की घटना होती है, जिसे की बाद में लोगों ने खंडित किया कि सूर्योदय या सूर्यास्त जैसी घटना वास्तब में होती नहीं, सूर्य का कभी उदय या अस्त नहीं होता, पहले तो यह धारना थी कि सूर्य प्रथवी के चारों और प सत्य साबित हुई, तो ऐसे में वेज्ञानिक स्पष्टी करण की प्रक्रिया भी निरंतर चलती रहती है, और वह स्पष्टी करण की प्रक्रिया निरंतर चलने वाले वेज्ञानिक खोज की प्रक्रिया का परिणाम है, और वह खोज यूहीं वेज्ञानिक तत्य में या सिध वही सत्य है उसने सत्य की खोज की सत्य को स्थापित किया ये सब विज्ञान के दर्शन के अंतरगत आते हैं वहीं विज्ञानिक उस्पष्टी करण के कुछ सिधानत है जिसकी भी चर्चा हम विज्ञान के दर्शन के अंतरगत करते हैं विज्ञान के दर्शन के अंतर्गत कुछ प्रमुख विमर्ष हैं यदि पी विमर्षों की स्त्रंखला बहुत लंबी है बहुत लंबी विज्ञानिक दर्शन या दर्शनिक विमर्ष की परंपरा रही है यहां हम संक्षेप में कुछ जानने की चेश्टा करते हैं कि विज्ञान के दर्शन का सामना किन वादों से, किन विवादों से और किन विमर्शों से हुआ है इसमें सबसे पहले स्रिष्टिवाद बनाम विकासवाद का विमर्श आता है स्रिष्टिवाद क्रिएशनिज्म एक ऐसी धारणा रही है जिसके अनुसार मनुष्य का स्रिजन किसी अलोकिक सत्ता ने किया है और वह भी किसी उद्देश्य विशेष से मनुष्य का स्रिजन हुआ है यह कुछ विचारक हैं कुछ लोग हैं जो ऐसी धारना रखते हैं परंतु विज्ञान इसके उलट इसके विपरीत इसका खंडन करता है और विज्ञान यह नहीं मानता कि मनुष्य का स्रेजन किसी अलोकिक सत्ता ने किया है विज्ञान यह कहता है कि मनुश्य का जो वर्तमान स्वरूप है यह शुरू से ऐसा स्वरूप नहीं रहा है इसे उद्विकास का से धांत कहा जाता है कि कभी किसी अन्य प्राणी या जन्तू के स्वरूप में उत्पत्ति हुई जीवन की जो लाखों वर्षों के करमिक विकास के उपरांत धीरे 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 परिवर्तित होते होते मनुश्य वर्तमान रूप में पहुँचा है अन्य जीब भी जो दूसरे जीब भी है इसमें कई लोग कहते हैं कि मनुष्य पहले एप था या वन मानुस था या फिर जो बंदर जैसी एक प्रजाती होती है तो मनुष्य के पूरबज कदाचित उस रूप में रहते होंगे यह बहराल अलग-अलग विचार की एक धारा है तो इसे विकासवाद या उद्विकास का सिध्धान्त कहा जाता है अब दर्शन का हस्तक्षेप यहां इस माइने में होता है खासकर के विज्ञान के दर्शन का कि विज्ञान का दर्शन बिना प्रमान के बिना सत्यापन के किस प्रमुख विमर्ष विज्ञान के दर्शन का स्रिष्टिवाद बनाम विकासवाद का रहा है यह भी कहा जाता है कि विज्ञान आखिर कहा किसे जाए आज के समय में भी हम देखते हैं कि अनेक अनेक विज्ञान के साथ साथ अनेक अन्य ज्ञानानुशासनों का विकास भी हुआ है और उन ज्ञानानुशासनों ने अपने साथ शब्दा वली में विज्ञान शब्द को भी जोड़ा है उधारन के तोर पर एक तो खगोल विज्ञान है और दूसरा जियोतिश विज्ञान है mobility astronomy और astrology अब यहां पर यहां विमर्ष और विवाद सदेब चलता रहा है कि विज्ञान इनमें से किसे माना जाये और किसे ना माना जाये एक तरफ astronomy है जो ग्रहों की गती के बारे में विमर्ष करता है अध्यायन करता है वहीं दूसरी तरफ astrology है, जोतिश विज्ञान है, जोतिश शास्त्र है, जो ग्रहों नक्षत्रों की गणना के आधार पर मनुश्य के भविश्य को बताने का दावा करता है, तो परंतु विज्ञान इसको नकारता है, विज्ञान के अनुसार कि यह जोतिश शास्त्र कि इसके प्रमान उपलब्ध नहीं है तो यह एक प्रमुख विमर्ष है विज्ञान के दर्शन में कि विज्ञान कहा किसे जाए विज्ञान कुछ विशे ऐसे हैं जिन्हें विज्ञान माना जा सकता है वहीं कुछ विशे ऐसे हैं जिन्हें विज्ञान नहीं माना जा सकता य यह non-science कहलाते हैं और यह अवलोकन आतमक प्रवर्ति वाला जो भी शास्त्र होता है वह विज्ञान कहलाता है और ऐसे में कुछ ऐसे ज्ञान आनुशासन है जो अवलोकन पर नहीं बलकि सिर्फ अवधारनाओं या धारनाओं पर आधारित होते हैं तो विज्ञान या विज perception या experience और cognition अनुभूती और संग्यान दोनों का समावेश होना चाहिए अनुभूती हम अपने इंद्रियों के माध्यम से इंद्रियानुभब के माध्यम से हम संकल्पनाओं का निर्मान करते हैं और उन संकल्पनाओं का परिमार्जन या निर्मान की प्रक्रिया को अंतिम रूप हमारी जो mental faculty होती है, हमारी जो मानसिक शमताएं होती है, बुद्धी है, reasoning है, उससे हमारे अनुभव से प्राप्त ज्ञान को परिमारजित किया जाता है। एक दूसरी चर्चा विज्ञान के दर्शन के अंतरगत reductionism है, न्यूनी करण या सरली करण हम इसे कह सकते हैं, जो यह मानता है, यह विचार धारा ऐसी है, जिसके अनुसार प्रकृती वपरिवेश में घटित होने वाली जटिल से जटिल, घटनाओं की व्याख्या उनके लग तो यह भी एक विमर्ष है, जिसके कई लोग पक्ष में होते हैं, कई इसके पक्ष में नहीं भी होते हैं, परंतु विज्ञान के दर्शन को सदैव ऐसे विमर्ष जीवंत बनाए रखते हैं, एक और चर्चा है प्रत्यक्षबाद, संशयवाद और बुद्धिवाद की, प विज्ञान के ज्ञान का स्रजन सदैव प्रत्यक्ष अनुभावों से होता है, वहीं दूसरी ओर संशयवादी हैं, स्केप्टिस्ट्स हैं, जो स्केप्टिस्ट्स जो हैं संशयवादी हैं, वो यह मानते हैं, कि विज्ञान के सिध्धान्त कभी अटल सत्य नहीं होते, इन उसे को जाचते रहने की चेश्टा करते रहेंगे और जाचते रहने से निरंतर, सतत जाचते रहने से कदाचित किसी नए सत्य का उद्गाटन हो और पुरानी मान्यता खंडित भी हो और हम पाते हैं कि विज्ञान में ऐसा कई बार हुआ है क्लासिकल मेकनिक्स और क्वांटम मेकनिक्स की बात हम करें अगर क्वांटम फिजिक्स की बात करें या फिर परमानु की अब धारना की बात करें या फिर खगोल शास्त्र में सौर मंडल की अब धारना की बात करें तो हम पाते हैं कि पुरानी मान्यताएं खंडित हुई है वह और इस तरह से ज्ञान का यह कोश निरंतर बढ़ते रहता है, संबर्धित होते रहता है। वहीं विज्ञान के दर्शन के अंतरगत हम ज्ञान के स्वरूप की चर्चा भी करते हैं। कि विज्ञान के अंतरगत जो ज्ञान है, इसका स्वरूप कैसा हो। कितने प्रकार के ज्यान हम मान सकते हैं, स्थापित कर सकते हैं। तो इसमें हम पाते हैं कि विज्ञान के दर्शन में यह एक अत्यन्त रुचक व महत्वपूर्ण विमर्ष है। जिसके अंतरगत हम मुख्यता तीन प्रकार के ज्यान की चर्चा करते हैं। एक तो know-how, कार्य विधी संबंधी ज्यान। दूसरा know-why, कारण का ज्यान। और तीसरा know-that, तथ्य का ज्यान। यानि कि ज्यान एक तो प्रथम जैसे हमने कहा know-how, कि कैसे किसी भी चीज को अगर करें तो कैसे करें। दरसल यह कौशल परक ज्यान है, क्षमता मूलक ज्यान है, इसके अंतरगत छात्र विज्यान से संबंधित प्रयोग करना सीखते हैं, उनके कौशलों को सीखते हैं और बिलकुल शुद्धता के साथ, प्रिसीजन के साथ प्रयोग करते हैं और प्रयोग से निशकर्स तक पह या घटनाएं बादल अगर गरस्ते हैं या बिजली चमकती है या वजरपात होता है तो क्यों होता है क्या कारण है इसके पीछे अगर अगर mechanical energy से विद्युत उरजा उथ्पन होती है यांतरिक उरजा से विद्युत उरजा तो किस प्रकार होती है कैसे होती है क्यों होती है तो यह व्याख्या संबंधी जो विमर्ष होता है कि ज्ञान का यह स्वरूप व्याख्या करने पर बल देता है स्पष्टि करण करता है घटनाओं का गटनाओं की व्याक्या करता है और इसमें वह पूर्वस्थापित नियमों, सिध्धानतों वह स्वानुभब के द्वारा स्पष्टि करण की प्रक्रिया करना हम सीखते हैं जो तीसरा है वह है तथ्य का ग्यान, अब वैज्ञानिक तथ्य जो होते हैं वह अटल होते हैं, उसे हम मैनिपूलेट नहीं कर सकते परंतु दर्शन, विज्ञान का दर्शन यह विमर्ष करता है कि कोई कैसे जानता है कि वह जानता है How does one know that he knows अगर हम यह दावा करते हैं कि हम किसी चीज को जानते है तो हम कैसे जानते हैं हम जानते हैं यानि कि जानना किसे कहते हैं ज्ञान किसे कहेंगे हम तो इसमें एक जो मुक्ष़ अवधारना विकसित हुई है जो कदाची तब ही तक असंदिक्द रही है, वह यह कि किसी भी तथ्य को ग्यानके रूप में स्थापित होने के लिए तीन अवश्ककशर्तों का होना जरूरी है एक तो यह कि अगर हम यह दावा करते हैं, कि हम जानते हैं, यह ग्यान है तो हमारा उस ग्यान में विश्वास होना चाहिए जो दूसरा महत्वपूर्ण तत्य उसके साथ है आवश्यक तत्वा है वह यह कि जिस बात पर हम विश्वास करते हैं कि यह ज्ञान है वह सत्य भी होना चाहिए और सत्य होने के लिए यह अति आवश्यक है कि उसका प्रमान उपलब्द होना चाहिए तो किसी भी ज्ञान के लिए यह तीन आवश्यक शर्ते होती है कि ज्ञान सत्य प्रमानित विश्वास होना चाहिए ज्ञान किसी अफवाह पर आधारित नहीं होना चाहिए या अपने मन के कपोल कलपना पर आधारित बातों को हम ज्ञान की श्रेमि में नहीं रख सकते तो विज्ञान का दर्शन मूलतह ज्ञान की इन ही अवधारनाओं पर विमर्ष करता है और निरंतर इस विमर्ष से या इन विमर्षों की विभिन शाखाओं धाराओं से विज्ञान का समवर्धन होता रहा है और आगे भी हम विज्ञान की मान्यताओं पर रह कर चल कर विज्ञान को खंडित करने की परंपरा विज्ञानिक मान्यताओं को असत्य साबित करने की प्रवर्थी इसका यह आशे नहीं कि विज्ञान के दावों को जुठलाए बलकि हम सत्य के और निकट पहुँचने की जो को आगे बढ़ाने में प्रमुख भूमी का निभाता है धन्यवाद